मुस्कुराहट के बिना जीवन एक सजा है और कभी किसी इंसान को अचानक से सड़क पर मिलना जिसे आप बिल्कुल नहीं जानते, ऐसा London, Canada, Australia, Africa, America में बहुत होता है। जब मैं लंदन जाती हूँ ना, जो लोग मुझे नहीं भी जानते, खासकर फॉरनर्स, तो भी वो एक स्माइल देते हुए जाते हैं अगर आपको अच्छे लगते हैं वो। और वहां पर देखिए, वैसे तो वहां पर ये सभ्यता अब है, लेकिन भारत में तो ये सभ्यता शुरू से थी। हमारे बुजुर्ग, राम राम भाई कैसे और सब बढ़िया, सब एक दूसरे को जानते थे, सब नमस्ते करते थे। लेकिन अब जैसे मैं सोसाइटी सिस्टम में रहती हूँ ना, यकीन मानिए यहाँ जो लोग हमें जानते भी हैं ना, अगर वो हमें सुबह मिल जाएं तो भी वो नमस्ते करना या गुड मॉर्निंग करना इंसल्ट समझते हैं। पता नहीं ख्वाबों में अलग ही दुनिया में, एंजाइटी में इंसान खोया रहता है और नमस्ते और चीजों को भूल गया है। चलिए राधे राधे करते हैं। आज क्यों कर रही हूँ राधे राधे, बताती हूँ। Radha ashtami है 11 सितंबर को, दिन है बुधवार का। ओए होए, बुध करे सब सुख। नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी होस्ट एंड दोस्त DR.Y RAKHI। आपका स्वागत अभिनंदन करती हूं आपके, मेरे और माता रानी के इस खूबसूरत से यूट्यूब चैनल पर। कैसा है मेरा ये संसार? आप दीन दुगनी रात चौगनी तरक्की करें, माता रानी की असीम कृपा आप पर बनी रहे, जीवन में आपको कभी किसी चीज की कमी ना हो, भगवान आपको खूब खुशियां दे। चलिए कार्यक्रम की शुरुआत, बिलीव इन कर्मा। हाँ जी, तो आ गए आप। आज हम बात करेंगे आपसे Radha ashtami की। राधे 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 जपो चले आएंगे बिहारी। कहते हैं इतना खूबसूरत ये शब्द है कि कृष्ण भी इसके अधीन है। क्या आप राधे राधे बोलते हैं? अगर आपके पास बहुत सारे पैसे नहीं हैं, अगर आप कृष्ण जन्माष्टमी में बहुत पूजाएं नहीं कर पाते, आप भगवान के लिए मंदिर नहीं जा पाते, आप टूटे हुए हैं, हर चीज से आपको जीवन में नकारात्मकता की खुशबू आ रही है, तो बस राधे राधे बोलना शुरू करिए। और लिखने से ज्यादा है बोलना। राधे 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 राधे। आप यकीन मानिए जितनी बार आप राधे राधे बोलेंगे उतने चमत्कार आपके जीवन में होंगे। और Radha ashtami, कितना इन लोगों में प्यार है ना। मैंने देखा है राम जी पैदा होते हैं, कुछ दिन बाद सीता जी का जन्म होता है, हनुमान जी का जन्मदिन होता है। मैंने आपको इस विषय में बिल्कुल अप्रैल में भी बताया था। आपका ऐसा कोई दोस्त है आपकी जिंदगी में जिसका जन्मदिन आपके जन्मदिन के आसपास आता हो? जो लोग एक दूसरे के साथ पैदा होते हैं एक दो एक, एक हफ्ते के अंदर, 10 दिन के अंदर, उनका जन्म इस जन्मों का नहीं, कई जन्मों का होता है। ऐसा आपका दोस्त हो सकता है, आपका सगा भाई हो सकता है, पापा और आपका रिश्ता हो सकता है, मम्मी और आपका हो सकता है कि माँ बेटे का हमारा जो बर्थडे है वो आसपास ही आता है। तो ऐसे लोगों का रिश्ता जन्मों जन्म का होता है। वरना ऐसा क्यों होता कि कृष्ण जन्माष्टमी के चंद कुछ दिन बाद Radha ashtami होती? ऐसा क्यों होता है कि सीता राम जी के रामनवमी के बाद ही सीता जी का जन्मदिन होता है, हनुमान जी का जन्मदिन होता है? ये सब आसपास कैसे पैदा होते हैं, है ना?
अपने आसपास भी ऐसा इंसान ढूंढो जो आपके जन्मदिन के आसपास पैदा हो, तो ये जन्मों जन्मों का रिश्ता होता है। चलिए Radha ashtami की बात करते हैं। Radha ashtami भगवान कृष्ण की प्रियतमा राधा जी के जन्मदिन की खुशी में मनाई जाती है। ये पर्व जो है भाद्र भादो का जो महीना होता है, जिसे हम भाद्रपद मास की शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि को मनाया जाता है। अब देखिए, कृष्ण जी भी अष्टमी पर पैदा हुए हैं और राधा जी भी अष्टमी पर पैदा हुई हैं, और वो भी भादों के महीने में पैदा हुए हैं, ये भी भादों के महीने में पैदा हुई हैं। Radha ashtami के दिन की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं, और सबसे ज्यादा शुभकामनाएं मेरे कृष्णा को। कृष्ण जी, आपको राधा जी के जन्मदिन की शुभकामनाएं मेरे और मेरे पूरे संसार की तरफ से। आपका और राधा का नाम तो जन्मों जन्मों तक बना रहेगा। हमारे अपनों का नाम भी हमारे साथ, मेरा इस यूट्यूब परिवार के साथ जन्म जन्म का नाता बना रहे। कहीं पर भी कभी भी हो, हम एक दूसरे से यूं ही मिलते रहें और एक दूसरे के सानिध्य में एक दूसरे की मदद करते रहें। सब आज कमेंट्स में राधे राधे Jai mata di जरूर लिखना। चलिए Radha ashtami पर क्या करें? राधा जी की पूजा जरूर करें, उन्हें फूल फल और मिठाइयां भोग जरूर चढ़ाएं। भगवान कृष्ण के साथ आज राधा की पूजा तो ओए होए आपके जन्मों के पापों को ही खत्म कर देगी। राधा के मंदिर जाएं, राधा रानी के दर्शन करें, किशोरी जी के दर्शन करें, राधा रानी के भजन करें, कीर्तन करें और हाँ, आज राधा रानी की तरह श्रृंगार जरूर करें। आज राधा जी का नाम जपें, राधा जी के नाम पर आज जरूरतमंद लोगों की मदद करें, दान पुण्य के काम करें, गरीबों की मदद करें। राधा रानी के जीवन से कुछ कार्यों को जानें और उनका अनुसरण अपने जीवन पर करें। कहते हैं जिसकी बात कृष्ण ने भी नहीं सुनी ना, उसकी बात भी राधा रानी ने सुनी है। आज राधा रानी को संपूर्ण श्रृंगार का सामान अर्पण करें। राधा रानी के नाम पर आज अपने घर में कीर्तन जरूर करें, उनकी महिमा की चर्चा लोगों से करें। राधा रानी का आज व्रत जरूर रखें। क्या आपको पता है कि राधा रानी की अष्टमी से और जो आने वाले टाइम पर हमारे पितरों की अष्टमी है उस दिन तक 16 दिन के व्रत रखे जाते हैं, जिसे 16 दिन के व्रत कहा जाता है। कहते हैं 16 साल तक ये व्रत रखे जाते हैं और अगर आप ये व्रत 16 साल तक रख ले तो आपके घर में लक्ष्मी आने से कोई नहीं रोक सकता। और 16 साल तक नहीं रख सकते, 16 दिन तक नहीं रख सकते, तो कम से कम इस अष्टमी का और पितरों के टाइम पर जो अष्टमी पड़ेगी उस अष्टमी का व्रत जरूर रखें। राधा जी का आशीर्वाद पाने के लिए उनकी, उनसे प्रार्थना करें और मनोकामना उन्हें अपनी बोलें। उन्हें आज के दिन कृष्ण जी की कसम दें कि मेरी ये मनोकामना जरूर पूर्ण हो जाए, लेकिन सद्भावना के साथ, मन से, समर्पण से राधा जी के मंदिर में जाएं, उनके दर्शन करें, राधा जी की पूजा करें। आज उन्हें चुन्नी, मिठाई, फल फूल अर्पण करें, राधा जी के नाम का जाप करें और उनकी कृपा पर बनी रहे ऐसी प्रार्थना करें। दान पुण्य करें, गरीबों की मदद करें। राधा जी के जीवन के बारे में अपने आसपास के लोगों को जरूर बताएं ताकि आपका जीवन अच्छा हो। ये व्रत रखने से आपकी हर मनोकामना पूर्ण होगी और राधा रानी के साथ साथ कृष्ण जी का आशीर्वाद आपको मिलेगा। कहते हैं राधा रानी अगर आप चाहते हैं आपके जीवन में सुख सुविधाएं लाए तो आज 16 धागे लेकर सोलह धागे पर एक एक धागे पर सोलह सोलह गांठ बांधकर इसे सोलह सूत्री कहा जाता है। इन धागों को अपने हाथों में बांधे, जो कि सोलह गुणों का प्रतीक है। प्रेम का, करुणा का, दया का, स्नेह का, विश्वास का, श्रद्धा का, भक्ति का, समर्पण का, त्याग का, सेवा का, अनुराग का, प्रीति का, ममता का, लाज का, विनम्रता का और क्षमा का। जी हाँ, ये सोलह गांठें बांधी जाती हैं और इन गांठों को बांध कर राधा रानी के हाथ में भी बांधे और इन गुणों को समझकर, जो कि सारे गुण राधा रानी में थे, अपने जीवन में उतारें, प्रेरणा लें और इसे अपने हाथ में बांधें। प्रेम, सुख, समृद्धि आपको प्राप्त होगी। इन धागों को बांधने की कुछ विधि है। सोलह धागे ले लें और एक साथ उन सोलह धागों के अंदर सोलह गांठ पर धागे के अंदर जरूर बांधें और उसके बाद राधा रानी का नाम लेते हुए इन धागों को अपने हाथ में बांध लें, दाएं हाथ में, बाएं हाथ में, और सोलह दिन तक इन्हें बंधा रहने दें। और कोशिश करें कि इन धागों को बांधने से पहले इन्हें गंगा जल में धो लें और इन्हें आप हल्दी के पानी में या चंदन के पानी के अंदर भी पीला कर सकते हैं। इन्हें बांध कर रखें और इन्हें बांधना कब है? राधा रानी की अष्टमी से, जो कि ग्यारह सितंबर को है। इससे आपके जीवन में सुख सुविधाएं आएंगी, मान सम्मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी और ऐसा कहा जाता है जो ऐसा करता है राधा रानी की अति कृपा उस पर होती है। आप चाहें तो अखंड ज्योत सोलह दिन के लिए जला सकते हैं और अखंड ज्योत जलाकर इसे आपको चौबीस घंटे इसका ध्यान रखना है। ये ज्योत घी की हो, ये बेहद ज्यादा जरूरी है, तभी आप पर कृपा होगी। अगर आपके पास पैसे नहीं है तो आप इसे तेल का भी बना सकते हैं। पंचमुखी दीपक राधा रानी का जलाकर उनकी आरती जरूर करें, ये शुभ माना जाता है। लेकिन राधा की पूजा कभी भी अकेले ना करें। सोलह सूत्र के सामने ज्योति जलाकर Radha ashtami के, के दिन उनसे ये कहें कि सोलह दिन तक आप इन धागों को बांधने वाले हैं और आपकी हर मनोकामना भगवान पूर्ण करे। राधा जी की ज्योति अगर आप ऐसा जलाते हैं तो आपके घर से दरिद्रता, गरीबी दूर होती है और भगवान की कृपा आप पर बनती है। लोग कहते हैं कि Radha ashtami के दिन स्वर्ण ज्योति जलाना बेहद शुभ माना जाता है। ऐसा करने से राधा रानी की कृपा आप पर बनी रहती है। जो पंच रत्न की ज्योति जलाते हैं, राधा रानी उनके जीवन के अंदर पांचों तत्वों को बराबर करके उनकी बीमारियों को दूर करती हैं। नवग्रह ज्योति जो जलाते हैं राधा जी के सामने, ऐसा करने से राधा रानी की कृपा होती है और धन का आगमन आपके घर में होता है। कहते हैं कि आप राधा रानी की कृपा पाना चाहते हैं तो राधा रानी को आज बांसुरी अर्पण जरूर करें, क्योंकि कृष्ण में राधा को जो सबसे ज्यादा प्रिय था वो थी उनकी बांसुरी। जब कृष्ण बांसुरी बजाते थे तो राधा रानी जहां भी होती थी दौड़ी चली आती थी। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, अपना और अपनों का रखिए बहुत खास ख्याल। आपको आज के दिन की हार्दिक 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 शुभकामनाएं।